जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कोई भी ज़मीन खरीद रहे हैं तो आप कैसे पता करें कि भाई वो ज़मीन जो है उस पर कोई केस मुकदमा तो नहीं चल रहा, इस ज़मीन पे कोई कानूनी लफड़ा तो नहीं है। बहुत आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको सर्च करना है R C C M S. जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो उसके बाद इस प्रकार से कुछ इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। यदि आप चाहें तो ऐसे ही देख सकते हैं, यहाँ पे आपको क्लिक करना है वाद खोज विधि, या आप इसके डेस्कटॉप मोड में भी इसे आप कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कैसे देखें कि भाई कोई ज़मीन विवादित है या नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे वाद की खोज, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आ गए। अब आपको जानना है कि भाई भूघाटे के वादग्रस्त होने की स्थिति जाने, तो जैसे ही आपने क्लिक किया यहाँ पे खुल के आ गया है। ठीक है, इसके बाद आपको जनपद, तहसील, परगना, ग्राम, खसरा नंबर। चलिए हम यहाँ पे एक जो है एक सर्च करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने सब कुछ डाल लिया है, जनपद, तहसील, परगना, ग्राम और गाटा संख्या। ठीक है, ये डालने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा प्रदर्शित करें। इससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप कोई भी सलाह लेना चाहते हैं कानूनी संबंधी, ज़मीन संबंधी, क्रिमिनल संबंधी, तो आप ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए यहाँ पर क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे ही हमने क्लिक किया, यहाँ पर हमारे सामने खुल के आ गया है पुराना वाद संख्या, कंप्यूटर वाद संख्या, अधिनियम जो है धारा जो है चौंतीस में चल रहा है, वाद की कृप, वाद की प्रकृत साक्ष्यवादी, ठीक है, और यहाँ पे वादी का नाम, प्रतिवादी का, और यहाँ पे सुनवाई तिथि, यहाँ पे पूरा विवरण जो है वो यहाँ पे सामने खुल के आ गया है। ठीक है, इसी प्रकार से यदि आपका कोई भी वाद चल रहा होगा, ठीक है, तो आप जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे खुल के आ जाएगा। और देखिए इस प्रकार से पूरा इंटरफेस खुल के आ गया है। ये दाखिल खारिज का मामला है जो कि इस, इस पे चल रहा है। ठीक है, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि इस ज़मीन पे कोई मुकदमा तो नहीं चल रहा, किसी ने दाखिल खारिज के लिए आवेदन तो नहीं किया, कोई इस पे कानूनी लफड़ा तो नहीं है राजस्व विभाग की तरफ से, तो सारा कुछ पता इस पे चल जाएगा। ठीक है, ये जो है केवल राजस्व विभाग का है। अगर मान लीजिए उस ज़मीन से संबंधित अगर कोई सिविल उस पर कोई मामला पेंडिंग है तो वो एक अलग बात। वैसे 90 परसेंट इसी में होता है और इसी से पता चल जाता है। धन्यवाद।